चंद्रू और दस दिन में कौन से राज खुल जाएँगे?
मैं चाहता हूँ उस मासूम आदिवासी औरत को इंसाफ मिले। कोर्ट इंसाफ नहीं करेगी तो मैं सड़क पर उतरूँगा। सिर्फ़ कानून ही मेरा हथियार है। That's all.
तो गाइस कैसे हो आप सब? स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने चैनल Filmy Box Office पर। गाइस बात करेंगे एक बार फिर से, कहीं ना कहीं लगता है पब्लिक को यार ये ऑस्कर डिजर्विंग फिल्म है। जी हाँ, बात कर रहे हैं जय भीम को लेकर, जिसे कि लेके ना जाने कितने कमेंट्स आ रहे हैं back to back back to back. Well आपको क्या लगता है गाइस, क्या इस फिल्म को कोई अवार्ड भी मिलेगा? ऑस्कर की तो यार दूर की बात है, क्योंकि गाइस ऑस्कर बहुत कम फिल्मों को मिलता है, लेकिन जो पब्लिक है, पब्लिक की डिमांड है, मिले तो मिले, ऑस्कर मिले ना तो ना मिले। जी हाँ, वेल बात करें फिल्म को लेकर, फिल्म एकदम झकास है, बोले तो फुल टॉस फैंटेस्टिक, कोई भी कमी कोई भी कसर नहीं छोड़ी फिल्म के मेकर्स ने या फिर डायरेक्टर ने। जी हाँ, बात की जाए फिल्म को लेकर तो फिल्म को रिलीज हुआ आज बारह दिन पूरे हो चुके हैं। फिल्म का टाइटल है जय भीम, जिसमें कि चंद्रू के रोल का नाम, चंद्रू का नाम बोलते हैं ना, चंद्रू का रोल प्ले कर रहे हैं इसमें Suriya. लीडिंग कास्ट में नजर आ रहे हैं Suriya, प्रकाश राज और इनके अलावा न जाने कितने स्टार कास्ट। वेल आपको बता दूं, इसमें एक 1995 का रियल इवेंट दोहराया गया है। बोले तो यार एक रियल कंडीशन बोलते हैं ना, रियल स्टोरी को हमारे सामने झोंक दिया है, जिसे देखकर ना जाने कितने लोगों के आंखों में आंसू भी आए। सही बता रहा हूँ, काफ़ी इमोशनल है और आप कहीं ना कहीं इस, इससे ना प्रेरित भी होने वाले हैं। बोले तो पूरी तरह से इंस्पिरेशनल फिल्म है और कास्टिज्म पर बेस्ड है। तो मुझे लगता है यार कास्टिज्म हटना चाहिए, जड़ से मिटना चाहिए, बस वही कहना चाहूँगा। बात करें फिल्म को लेकर, जिसे कि डायरेक्शन दिया है टीजे गनन वेल ने, और आपको बता दूँ इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है खुद Suriya और इनकी वाइफ ज्योतिका ने। अगर कलेक्शन की बात आती है तो आपको बता दूं गाइस, आज इस फिल्म को रिलीज हुए बारहवें दिन हो चुके हैं और सैटरडे होने के कारण जो कलेक्शन है थोड़ा सा हाइप जा रहा है। बोले तो गाइस ग्रोथ देखने को मिल रही है हमें कलेक्शन में, और ये फिल्म कम से कम कलेक्शन कर रही है अपने आज के दिन पंद्रह करोड़ के आसपास, जो कि अपने आप में बहुत अच्छी बात है। और इस कलेक्शन को करने के बाद जो उसका कलेक्शन हो चुका है अभी तक का टोटल पंद्रह दिनों के, सॉरी बारह दिनों के अंदर अंदर वो हो चुका है गाइस कम से कम एक सौ नब्बे करोड़ प्लस, यानी कि एक ब्लॉकबस्टर फिल्म बन चुकी है ऑलरेडी। और आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना।